हेलो दोस्तों, welcome to Nalanda academy. Nalanda academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 1500 एमसीक्यू सीरीज का अगला पार्ट, जिसमें आज हम संविधान की प्रस्तावना से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से संबंधित और जानकारी भी मैं आपको प्रदान करूँगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान सभा या भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा कहा गया है। आपके ऑप्शन है मौलिक अधिकार, प्रस्तावना, राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी डीपीएसपी और मौलिक कर्तव्य। तो दोस्तों हमारा इसमें सही आंसर है बी, यानी प्रस्तावना। प्रस्तावना को ही संविधान की आत्मा कहा गया है। क्या कहा गया है दोस्तों? प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा गया है, ठीक है, यानी PREAMBLE. इसको बोलते हैं PREAMBLE, इसको बोलते हैं फंडामेंटल राइट्स, इसको डीपीएसपी और इसको ड्यूटी, फंडामेंटल ड्यूटी। तो किसे कहा गया? PREAMBLE या प्रस्तावना को भारतीय संविधान की आत्मा कहा गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, हमारे देश भारत को गणतंत्रात्मक देश क्यों कहा जाता है? ये एक वर्ड है गणतंत्रात्मक, ठीक है। तो हमारे देश भारत को गणतंत्रात्मक देश क्यों कहा जाता है? आपके ऑप्शन है क्योंकि राज्य का प्रमुख भी यहाँ पे चुना जाता है। दूसरा है पूर्ण स्वराज विधेयक पास किया गया था, जैसे मैंने बताया था उन्नीस सौ में ना, है ना, इसलिए संघ राज्य से ज़्यादा मजबूत है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ए, अर्थात राज्य प्रमुख भी चुना जाता है, यानी कि जो हमारे राज्य का मुखिया होगा, जो हमारे देश का या राज्य, राज्य यहाँ पे स्टेट की बात नहीं करता, राज्य का मतलब होता है पॉलिटी की लैंग्वेज। जब पॉलिटी या राज्य व्यवस्था में जब बात राज्य की कही जाती है तो वहाँ राज्य से मतलब एक राष्ट्र, एक देश, एक, एक, एक आ, नेशन से होता है, ना कि किसी स्टेट से होता है, जैसे आज हम राज्य बोल रहे होते हैं ना। तो राज्य प्रमुख यानी कि एक राष्ट्र का प्रमुख जो होता है उसे भी चुना जाता है, वो चाहे फिर वो प्रत्यक्ष तरीके से हो या फिर वो अप्रत्यक्ष तरीके से हो। तो देखिए होता क्या है एक्चुअली कि जो हमारे देश में जो राष्ट्र प्रमुख है, जो राज्य का प्रमुख है, यानी हमारा प्रेसिडेंट, उसके लिए भी यहाँ पे चुनाव होते हैं, फिर तो उसे चुना जाएगा। क्या वह हो जाएगा दोस्तों? उसे चुना जाएगा, फिर वो चाहे अप्रत्यक्ष तरीके से हो या फिर वो प्रत्यक्ष तरीके से हो, यानी वो डायरेक्ट वे हो और इनडायरेक्ट वे, किसी भी तरीके से चुना जाएगा। जबकि ब्रिटेन में ऐसा नहीं होता। ब्रिटेन में जो राज्य प्रमुख है, जो है राष्ट्र देश का जो प्रमुख है, यानी कि जो वहाँ का राजा या रानी या सम्राट है, वो वंशानुगत है, एक ही वंश का क्रम बाई क्रम वहाँ पे बनता रहता है, वहाँ का जो प्रमुख है उसको चुना नहीं जाता। लेकिन हमारे देश में क्या है कि जो भी हमारे देश का राज्य प्रमुख होगा, जो राष्ट्र प्रमुख होगा, उसे चुना जाएगा जनता द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तरीके से। जैसे अभी हमारे देश में जो राष्ट्रपति है उसे अप्रत्यक्ष तरीके से चुना जाता है और जो एक निर्धारित अवधि, एक निश्चित टाइम के ही एक निर्धारित अवधि के लिए होता है और उसके बाद दोबारा से चुनाव कराए जाते हैं, जिसमें वो दोबारा भी चुना जा सकता है या फिर कोई दूसरा राष्ट्र प्रमुख भी बन सकता है। और जहाँ पे ऐसा होता है या जिन जिन देशों में ऐसा व्यवस्था होती है कि जहाँ पे राष्ट्र प्रमुख को चुना जाए, उस देश को, सभी उन देशों को गणतंत्रात्मक देश कहा जाता है। जैसे हमारा हो गया, इंडिया हो गया या पाकिस्तान हो गया या फिर चेक ऑफ रिपब्लिक जो अफ्रीका में पड़ता है ना, तो रिपब्लिक यानी गणराज्य जहाँ पे आए तो समझ लीजिए कि उस देश का प्रमुख या उस देश का जो पहला आदमी है, जो पहला नागरिक है, जो अपने यहाँ राष्ट्रपति होता है या उस देश का जो पहला नागरिक होगा, ठीक है, वो चुना जाएगा जनता के द्वारा प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष तौर पे, ठीक है दोस्तों। तो इसलिए हमारे देश को गणतंत्रात्मक कहा जाता है क्योंकि हमारे देश का जो राज्य प्रमुख है उसे चुना जाता है, इसलिए आपका ए ऑप्शन सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की प्रस्तावना में नहीं है? दोस्तों याद रखिए यहाँ पे पूछा है नहीं है, ठीक है। तो अब हम इसके आंसर देंगे। इसके ऑप्शन है समाजवादी, प्रभुत्व संपन्न, लोक कल्याण या फिर धर्मनिरपेक्ष। तो दोस्तों देखिए इसमें हमारा समाजवादी वर्ड यूज किया हुआ है, प्रभुत्व संपन्न यूज किया हुआ है, पंथ निरपेक्ष भी यूज किया है। तो इसमें क्या ऑप्शन नहीं है? इसमें लोकतंत्र, लोक कल्याण वर्ड नहीं है, अर्थात इसका सी ऑप्शन सही है। क्यों? क्योंकि लोक कल्याण जो है ये वर्ड हमारी प्रस्तावना में नहीं बल्कि हमारे कहाँ पे यूज हुआ है, तो ये हमारे डीपीएसपी राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व है वहां पे यूज हुआ है कि सरकार एक क्या है, सरकार एक लोक कल्याणकारी समाज की या एक लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करेगी। तो ये वर्ड कहाँ पे यूज हुआ है? ये वर्ड हुआ जीपीएसपी यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। तो आपका ऑप्शन क्या सही है? तो आपका दोस्तों सी ऑप्शन सही है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है इसमें कि भारत इनमें से किस प्रकार का राष्ट्र है? आपके ऑप्शन है हिंदूवादी, इस्लाम आस्था वाला, हिंदू मुस्लिम राष्ट्र या फिर धर्मनिरपेक्ष। तो दोस्तों इसका सही आंसर है धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र। तो भारत एक कैसा राष्ट्र है? तो भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र। अब इसका मतलब समझिए क्या होता है। तो इसका मतलब होता है दोस्तों कि जो हमारा देश भारत है उसका कोई धर्म नहीं होगा, उसका कोई भी धर्म नहीं होगा। अब इसका मतलब ये नहीं हुआ कि हमारे देश में किसी भी इंसान का कोई धर्म नहीं होगा या कोई इंसान, कोई भी नागरिक, देश का कोई भी नागरिक किसी धर्म को मान नहीं सकता। इसका मतलब ये हुआ कि हर इंसान अपने पर्सनल लेवल पे, व्यक्तिगत तौर पे किसी भी धर्म को मान सकता है, उसकी आस्था रख सकता है, उसका प्रचार प्रसार कर सकता है, उसके हिसाब से उपासना कर सकता है और उसके हिसाब से आचरण भी कर सकता है। लेकिन देश का, राष्ट्र का किसी भी प्रकार का कोई धर्म नहीं होगा, वो धर्म निरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष होगा। अर्थात धर्म का, देश का, सॉरी, देश का कोई धर्म नहीं होगा। अर्थात जब आप सरकार के किसी पद पर बैठे हो तब उस समय आपका कोई धर्म नहीं है, आप सभी धर्म के लोगों के साथ समान व्यवहार करेंगे तथा आप किसी भी धर्म के साथ या किसी भी धर्म के लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन या भेदभाव नहीं करेंगे।
यानी जैसे आप हिंदू हैं मान लीजिए और आप प्रधानमंत्री बन गए या राष्ट्रपति बन गए, तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि हिंदुओं को ज़्यादा फेवर करें और जो मुस्लिम्स हैं या सिख हैं, ईसाई हैं, इनके खिलाफ दुर्व्यवहार की नीति रखें। नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते। जब तक आप उस सरकारी पद पे हैं या उस जगह पे हैं, आपका कोई धर्म नहीं होगा। आप पंथ निरपेक्ष और धर्म निरपेक्ष होकर कार्य करेंगे और सभी धर्मों के लिए बराबर से कार्य करेंगे। आप किसी भी एक धर्म को फेवर नहीं कर सकते। इसलिए कहा गया कि हमारा जो देश है वो धर्मनिरपेक्ष है, यानी किसी भी धर्म को बढ़ावा नहीं देगा, ना ही किसी धर्म को दबाने का कार्य करेगा। ठीक है, तो ये है। पर व्यक्तिगत तौर पर आप मान सकते हैं, लेकिन आप उस जगह पर बैठ के किसी भी धर्म का को नहीं फॉलो कर सकते। इसलिए आपने यदि देखा हो तो जितनी भी गवर्नमेंट ऑफिसेस होते हैं वहाँ पे किसी भी भगवान की मूर्ति कभी नहीं होती। वहाँ पे किन की मूर्ति मिलेगी आपको, किन की फोटो मिलेगी? जैसे जवाहरलाल नेहरू हो गए, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हो गए, इंदिरा गांधी जी हो गई, महात्मा गांधी जी हो गए, अंबेडकर हो गए, इन लोगों की मूर्ति मिलेगी। लेकिन कभी भी आपको किसी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई या किसी और देवता की फोटो नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि हमारा देश है धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। इसलिए क्या ऑप्शन सही है? डी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में लाए गए इन शब्दों को क्रम से जमाइए। दोस्तों ये क्वेश्चन आ चुका है तो इस क्वेश्चन को अच्छे से याद कर लीजिएगा। प्रस्तावना आपको पूरी याद होनी चाहिए, क्योंकि प्रस्तावना से सीधे सीधे क्वेश्चन ऐसे भी कर लिए जाते हैं कई बार कि इन शब्दों को क्रम से जमाइए जिस हिसाब से प्रस्तावना में यूज हुए हैं या उपयोग हुए हैं। तो देखिए इसके ऑप्शन क्या है, समाजवादी, लोकतंत्रात्मक, लोकतांत्रिक, धर्मनिरपेक्ष गणराज्य, ए बी है धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक समाजवादी गणराज्य, सी समाजवादी गणराज्य लोकतांत्रिक धर्मनिरपेक्ष, या फिर डी समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य। तो देखिए दोस्तों डी का ऑप्शन सही है, यानी हमारी प्रस्तावना में सबसे पहले ये वर्ड यूज हुआ है, फिर धर्मनिरपेक्ष यूज हुआ है, फिर लोकतांत्रिक यूज हुआ है, फिर गणराज्य यूज हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो हमारा डी ऑप्शन सही है। इसमें समझाने लायक कुछ भी नहीं, इसको बस आप एज इट इज याद कर लीजिएगा। चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, अब इनको क्रम से जमाना है। जैसा मैंने आपको बताया कि क्वेश्चन आते हैं यहाँ से सीधे सीधे, इसलिए आपको प्रस्तावना पूरी की पूरी as it is word to word याद होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो अब इसके ऑप्शन सुन लीजिए। इसके ऑप्शन क्या क्या है, स्वतंत्रता बंधुत्व न्याय समता, या फिर स्वतंत्रता समता बंधुत्व न्याय, न्याय स्वतंत्रता समता बंधुत्व, और या फिर छठवां है आपका ऑप्शन कि न्याय समता बंधुत्व स्वतंत्रता। तो इसका सही ऑप्शन क्या है दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है सी, अर्थात न्याय, स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व। ठीक है दोस्तों, अब कैसे है यदि आपको याद हो तो मैं बता दूं। देखिए सबसे पहले वो कहता है आर्थिक सामाजिक राजनीतिक न्याय। क्या कहता है? आर्थिक सामाजिक राजनीतिक न्याय, विचार अभिव्यक्ति तथा धर्म और विश्वास की स्वतंत्रता। क्या क्या है? विचार अभिव्यक्ति धर्म विश्वास और उपासना की स्वतंत्रता, फिर प्रतिष्ठा एवं अवसर की समता, और इसके बाद राष्ट्र की एकता और अखंडता को बढ़ाने वाली बंधुता, है ना। तो ऐसे ये वर्ड्स लाइन से यूज किए जाते हैं, तो इसलिए इनका सही क्रम क्या होगा? तो इनका सही क्रम होगा ये वाला, यानी सी ऑप्शन सही है, न्याय, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। ये क्रम से इनको वर्ड को लगाया गया है। ठीक है दोस्तों, तो ये इस तरीके से इसके आपका सी ऑप्शन सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में अंतिम शक्ति का स्रोत किसे माना गया है या संविधान की शक्ति का स्रोत कौन है? क्वेश्चन कोई सा भी आ सकता है कि भारत के संविधान में अंतिम शक्ति का स्रोत किसे माना गया है या भारत के संविधान में शक्ति का स्रोत कौन है। क्वेश्चन कैसे भी घुमा के पूछ सकता है, बस आपको क्वेश्चन समझना है दोस्तों कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। अब इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं आपके, कार्यपालिका, न्यायपालिका, भारत के लोग या फिर विधायिका। तो आपको पता है इसका कि सबसे पहले हमारी प्रस्तावना कहाँ से शुरू होती है? प्रस्तावना की शुरुआत कहाँ से होती है? हम भारत के लोग, हम भारत के लोग यानी we the people of India, है ना, यहाँ से स्टार्ट होती है, हम भारत के लोग, the we the people of India. तो सब सीधे समझ में आ गया कि इसमें शक्ति का स्रोत कौन है? हम, यानी हम कौन? भारत के लोग, भारत की जनता ही संविधान की असली शक्ति का स्रोत है। तो इसका ऑप्शन क्या सही हुआ दोस्तों? सी, ठीक है, क्योंकि हम ही लोग हैं जो कार्यपालिका या विधायिका के लोगों को चुनते हैं वोट के द्वारा, और वही विधायिका के लोग फिर कार्यपालिका में जाके हमारे लिए कार्य कर रहे होते हैं, और उन्हीं में से कुछ लोग राष्ट्रपति को चुनते हैं जो देश का राजा कहलाता है और जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे देश का प्रतिनिधित्व कर रहा होता है, संधियों में या फिर कोई ट्रीटी होती है तो वहाँ पे हमारे देश का प्रतिनिधित्व कर रहा होता है हम सबके बिहाफ में। तो असली असली शक्ति का स्रोत कौन क्या है? हम, यानी भारत की जनता। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और इससे इससे पहले दोस्तों, यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और हाँ, बेल आइकन अवश्य दबा दें ताकि जब भी कोई वीडियो चैनल पर डाले जाए तो उसका अपडेट आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। और दोस्तों, यदि आपको कुछ भी इसमें कमी लगती है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, हम उसको ज़रूर पूरा करेंगे आपके लिए। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस एक शब्द को बयालीसवें संविधान संशोधन मतलब फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 के द्वारा जोड़ा नहीं गया था। वर्ड याद रखिएगा, जोड़ा नहीं गया था। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, अखंडता या फिर बंधुत्व। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है डी, यानी बंधुत्व। तो जो फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था, यानी जो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर था, ये किसने किया था? तो ये किया था इंदिरा गांधी जी ने। किसने किया था दोस्तों? ये किया था इंदिरा गांधी जी ने। ठीक है, जब देश में आपातकाल लागू था, कब किया था? जब देश में इमरजेंसी लागू थी तब इसे किया था। और इसमें तीन वर्ड प्रस्तावना में जोड़े गए थे, जिसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता वर्ड को जोड़ा गया था, लेकिन ये वर्ड इसमें नहीं जोड़ा गया था। ठीक है दोस्तों, तो ये तीन वर्ड जोड़े गए थे, ये जोड़ा वर्ड नहीं जोड़ा गया था, इसलिए इसका सही ऑप्शन कौन होगा? डी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, समाजवाद का क्या अर्थ निकाला जा सकता है? समाजवाद से क्या अर्थ निकलता है? ये समाजवाद क्या है? क्वेश्चन किसी भी प्रकार से पूछा सकता जा सकता है। तो दोस्तों आपको क्वेश्चन समझना रहेगा हमेशा पॉलिटी में, ठीक है, या किसी भी सब्जेक्ट में आपको क्वेश्चन को जरूर समझिए, क्वेश्चन पूछना क्या चाह रहा है। तो समाजवाद का क्या अर्थ निकाला जा सकता है? आपके ऑप्शन है सामाजिक सद्भाव, सामाजिक स्पर्धा, सामाजिक नियंत्रण या सामाजिक न्याय। तो दोस्तों इसमें आपका सही ऑप्शन है डी, सामाजिक न्याय। अर्थात सभी व्यक्तियों को सामाजिक न्याय प्राप्त हो, यानी सोशल जस्टिस हो, है ना, किसी के साथ भी डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव ना किया जाए, सभी को एक जैसा माना जाए, सभी को समानता दी जाए, तो सामाजिक न्याय की बात करता है हमारा समाजवाद। ठीक है, तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत एक भारत कब एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न गणराज्य बना? ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन है भारत कब एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न गणराज्य बना? आपके ऑप्शन है 1946 में, 1947 में, 1950 में, 1952 में। इसमें आपका सही ऑप्शन है सी 1950 में, अर्थात 1950 में। अब आप कहेंगे सर नहीं उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो देखो दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आज़ादी मिली थी। क्या मिली थी हमें? फ्रीडम मिली थी अंग्रेजों से, आज़ादी मिली थी। लेकिन यदि सही आप कहें कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न गणराज्य हम कब बने, तो 26 जनवरी 1950 को जब हमारा संविधान लागू हुआ तभी हम सही मायने में संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न गणराज्य बनकर उभरे। ठीक है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न और गणराज्य भी तभी उभरे। क्यों? क्योंकि 26 जनवरी 1950 को ही आ, हमारे देश का संविधान लागू हुआ और उस दिन को आज तक हम तब से लेके आज तक अजा गणतंत्र दिवस या रिपब्लिक डे रूप में मनाते भी हैं। तो इसका सही ऑप्शन हुआ आपका सी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में परिवर्तन किया गया था? अभी मैंने आपको बताया दोस्तों, तो किस संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में परिवर्तन किया गया? तो इसका सही ऑप्शन होगा आपका क्या होगा दोस्तों? ए बी सी डी में से आपका सही ऑप्शन होगा बी, यानी फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976। कब किया गया? मैंने आपको बता दिया इसमें, ठीक है, 1976 में किया गया। किसके समय किया गया? इंदिरा गांधी जी के समय में किया गया। ये किस समय था? ये इमरजेंसी के टाइम था, जब इमरजेंसी थी तभी लागू किया गया। ठीक है, तो इस एक ही बार तो इसमें प्रस्तावना में संशोधन किया गया, इस समय पे प्रस्तावना में संशोधन किया गया था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द भारतीयों को मत देने का हक देता है? मत का मतलब क्या होता है? वोट। मत देने का मतलब क्या है? आपको वोट डालने का हक दे रहा है। ठीक है, तो वोट से मतलब यहाँ वयस्क मताधिकार है ना दोस्तों, वयस्क मताधिकार देने का हक आपको किस शब्द के द्वारा दिया जा रहा है? तो आपके ऑप्शन के पंथ निरपेक्ष, गणतंत्र, प्रजातंत्र या फिर संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। तो देखिए दोस्तों, पहले मैं आपको एक एक वर्ड का अर्थ समझा दूं। इसमें पंथ निरपेक्ष होना अभी मैंने आपको समझाया। पंथ निरपेक्ष का मतलब यहाँ पे सिंपल सा ये है कि देश का या राज्य का कोई भी धर्म नहीं होगा। क्या है दोस्तों? कि देश या राज्य का कोई भी धर्म नहीं होगा। गणतंत्र का क्या मतलब मैंने आपको बताया कि जो भी देश का पहला नागरिक है, जो भी देश का पहला नागरिक है, राज्य का पहला नागरिक है, वो क्या होगा? वो चुना जाएगा एक निर्धारित अवधि के लिए। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब क्या होता है? संप्रभुत्व संपन्न है, ठीक है, इसका मतलब होता है कि हमारा देश या जो कोई भी देश मान लीजिए जो प्रभुत्व संपन्न कहता है अपने आप को, वो अपने आंतरिक और बाह्य डिसीजन यानी आंतरिक और बाह्य निर्णय लेने के लिए पूरी तरह से स्वतंत्र है। ठीक है, पूरी तरह से क्या है, इंटरनल और एक्सटर्नल डिसीजन लेने के लिए पूरी तरह से स्वतंत्र है, अर्थात उसे किसी और दूसरे राष्ट्र से परमिशन नहीं लेनी पड़ती है। फिर चाहे इंटरनल मैटर हो उसका या फिर कोई एक्सटर्नल मैटर हो, यानी हमें चाइना से नहीं पूछना पड़ता है कि हम अपने देश में क्या चेंजेस करें, कौन सी पॉलिसी लागू करें या कुछ भी करें, या फिर हमें हमारे देश के पीएम या प्रेसिडेंट को किसी देश के साथ ट्रीटी करने जाना है या उनके साथ में किसी मीटिंग में जाना है या किसी बैठक में भाग लेने जाना, तो उन्हें किसी और देश से, चीन से, जापान से, अमेरिका से किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ती है, इसको कहते हैं संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। तो अब क्या बचा? प्रजातंत्र। प्रजातंत्र मतलब जहाँ प्रजा का तंत्र है ना, प्रजा का तंत्र, तंत्र मतलब सिस्टम, प्रजा मतलब पब्लिक, पब्लिक सिस्टम है ना। तो यहाँ पे जहाँ प्रजा के द्वारा उस तंत्र या सिस्टम का निर्माण किया जाए, सॉरी ये गलत लिख दिया तो, तो जहाँ पे प्रजा के द्वारा या लोगों के द्वारा उस तंत्र या उस सिस्टम का निर्माण किया जाए उसे कहते हैं प्रजातंत्र। तो यही हम प्रजा कैसे उस तंत्र का या सिस्टम का निर्माण करती है? वोट देके। हम वोट देते हैं और हमारे वोटों से फिर क्या होता है, वो हमारे वोट से एमएलए यानी विधायक या फिर एमपी यानी कि सांसद चुने जाते हैं, और इन्हीं एमएलए से फिर मुख्यमंत्री बनते हैं, और एमपी यानी जो हमारे सांसद चुने जाते हैं, जिन्हें हम सांसद चुनते हैं, उन्हीं में से फिर कोई क्या होता है, एक प्रधानमंत्री चुन के जाता है। तो हम कह सकते हैं कि हमारा सी ऑप्शन सही है, अर्थात भारत, इनमें से कौन सा शब्द भारतीयों को मत देने का हक देता है? तो प्रजातंत्र या लोकतंत्र भी इसे कह सकते हैं, लोगों का तंत्र है ना, प्रजा लोक एक ही है, लोकतंत्र। इसके द्वारा हमें क्या होता है, मत देने का हक या अधिकार प्राप्त होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में न्याय का कौन सा रूप अपनाया गया है? तो देखो दोस्तों, अब ये कह रहा है न्याय के सारे कितने रूप होते हैं, तो अब आपको समझना है कि न्याय के किस रूप की बात भारतीय संविधान करता है, ठीक है। आपके ऑप्शन है आर्थिक न्याय, दूसरा सामाजिक न्याय, तीसरा राजनीतिक न्याय और चौथा डी उपयुक्त सभी। तो देखिए दोस्तों, मैंने अभी आपको बताया ना क्वेश्चन में कि किस सीक्वेंस में प्रस्तावना में रखा गया है इन वर्डों को, न्याय, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व मैंने बताया था। तो न्याय में आपको मैंने तीन न्याय बताए थे, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। फिर बताया था कि विचार, व्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा एवं अवसर की समानता। तो यही ऑप्शन यहाँ पे दिए, आर्थिक न्याय, सामाजिक न्याय और राजनीतिक न्याय। तो हमारे ऑप्शन कौन सा सही होगा? हमारा डी ऑप्शन सही होगा, नहीं उपयुक्त सभी। तो हमारे जो स्वदेश का संविधान है वो आर्थिक न्याय की भी बात करता है, सामाजिक न्याय की भी बात करता है और राजनीतिक न्याय की भी बात करता है। तो हमारा डी ऑप्शन सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अनुसार शासन की सर्वोच्च सत्ता कौन है? ये मैंने आपको बताया, भारतीय संविधान के अनुसार शासन की सर्वोच्च सत्ता कौन है, यानी सर्वोच्च सत्ता या पावर की पावर, सॉरी शासन ही आप कह सकते हो, आप शक्ति है, शासन शक्ति की सर्वोच्च सत्ता है ये, शासन ही शक्ति की सर्वोच्च सत्ता कौन है, ठीक है। तो ये कौन होगा दोस्तों? आपके राष्ट्रपति, संसद, न्यायपालिका या फिर आम जनता। तो दोस्तों आम जनता, क्योंकि संविधान में जो शक्ति का सोर्स माना गया है, जो शक्ति का स्रोत माना गया है, पावर ऑफ सोर्स या शक्ति का स्रोत, वो किसे माना गया है? वो आम जनता को माना गया है, आम जनता को सारी पावर दी गई है। तो इसका आपका डी ऑप्शन सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अनुसार इन सभी में सबसे ऊपर शक्तिशाली कौन है? ठीक है, भारतीय संविधान के अनुसार इन सभी में जो निम्न है, ये जो चार ऑप्शन है, इनमें सबसे शक्तिशाली या पावरफुल कौन है? आप तो आपको समझ में आ ही गया होगा। आपके ऑप्शन है न्यायपालिका, संविधान, कार्यपालिका, फिर विधायिका। तो देखिए आपको पता है कि सबसे ऊपर कौन है? सबसे ऊपर है हमारा संविधान, क्योंकि यही वो चीज़ है जो इन तीनों को भी शक्तियां प्रोवाइड कराता है, यानी इसी के तहत या इसी से इन तीनों को भी शक्तियां प्रदान हो रही हैं। यानी तीनों को भी शक्तियां किससे मिलती हैं? यानी हमारी न्यायपालिका को, हमारी कार्यपालिका को और हमारी विधायिका को शक्तियां कहाँ से मिलती हैं? संविधान से। यानी इन सबकी शक्तियों का स्रोत कौन है? संविधान। तो सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन हुआ?
संविधान, है ना। इस प्रकार से सबसे शक्तिशाली कौन हुआ? संविधान, क्योंकि संविधान से ही इन्हें शक्तियां प्राप्त होती हैं और इसीलिए इन्हें संविधान का या पावर का तीन पिलर कहा गया है। किन्हें? इन्हें तीन पिलर कहा गया। तो सबसे ऊपर कौन हो गया? संविधान। इसके नीचे यहाँ पे न्यायपालिका, यहाँ पे कार्यपालिका और यहाँ पे विधायिका। इस तरीके से इन्हें ये जो शासन के तीन स्तंभ या शासन के तीन नींव हैं, ठीक है दोस्तों। और ये सबसे ऊपर कौन है? संविधान, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसलिए हमारा कौन सा ऑप्शन सही है इसमें? हमारा बी ऑप्शन सही है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है सोलवा, भारतीय संविधान को संविधान सभा के द्वारा कब अंगीकृत किया गया था, यानी कब एक्सेप्ट किया गया था। देखिए अब आप समझिए, इसका पहले आपको ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन क्या क्या है आपके? 26 जनवरी 1950, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। देखिए दोस्तों इसमें कंफ्यूज नहीं होना। इस दिन क्या हुआ था? इस दिन हमारे देश का संविधान क्या हुआ था? इस दिन हमारे देश का संविधान हुआ था लागू। क्या हुआ था? देश का संविधान लागू हुआ था। इस दिन क्या हुआ था? इसको छोड़ दे, इसको क्या होता? इस दिन हमें देश में आज़ादी मिली थी। हमारे देश को क्या मिली थी इस दिन? आज़ादी मिली थी देश को। और इस दिन क्या हुआ था? तो ये संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। क्या हुई थी इस दिन? संविधान सभा की पहली फर्स्ट सिटिंग, है ना, पहली बैठक हुई थी। तो अब बचा ये ऑप्शन हमारा। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही हमारा संविधान क्या हुआ था? अंगीकृत किया गया था। इसका मतलब ये हुआ कि इसे एक्सेप्ट किया गया था संविधान सभा के द्वारा। इसने आपने पढ़ा हो तो सबसे लास्ट में लिखा जाता है कि, कि आज की तारीख, आज की तारीख मतलब उसमें लिखा होगा कि दृढ़ संकल्पित होकर अपनी इस संविधान सभा में आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, है ना, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित एवं सॉरी आत्मर्पित करते हैं। क्या करते हैं? Adopt, enact and give to ourselves this constitution, है ना। तो इसी दिन हमने क्या किया था? इसको अंगीकृत किया था, यानी अडॉप्ट किया था, यानी मतलब अपनाया था। और जब हम कहें कि संविधान सभा ने इसको अपनाया तो संविधान सभा क्या होता है? संविधान सभा पूरे देश का कहीं ना कहीं प्रतिनिधित्व कर रही थी, क्योंकि उस संविधान सभा में देश के पूरे हिस्से से, पूरे जगह से या सभी जगहों से प्रतिनिधि प्रतिनिधि उस संविधान सभा में बैठे हुए थे, जो पूरे देश के तो थे ही थे ही, साथ ही साथ वो हर समाज, हर वर्ग, हर धर्म का भी प्रतिनिधित्व कर रहे थे। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि पूरा देश, पूरा समाज, मतलब पूरा देश यानी हर समाज, हर वर्ग, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी आ, किसी भी क्षेत्र का हो, सभी का यहाँ पे प्रतिनिधित्व था। इसलिए हम कह सकते हैं कि जब संविधान सभा को अंगीकृत किया या एक्सेप्ट किया या अडॉप्ट किया तो एक्चुअल में उसे पूरे देश ने अडॉप्ट कर लिया, पूरे देश ने उसको अपना लिया। और ये कहा गया कि उस दिन जो देश का संविधान था वो देश के लोगों को समर्पित कर दिया कि अब ये देश का संविधान देश के लोगों द्वारा देश के लोगों के लिए ही बना दिया गया है। अब इसे ना तो बाहर के लोगों ने बनाया, ना ही हमारे लिए बनाया, बल्कि हमारे दो लोगों ने ही हमारे लिए बनाया, तो हमारे हित में हो गए संविधान। तो कब इसका सही ऑप्शन क्या हुआ दोस्तों? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, की संविधान में प्रस्तावना में अब तक कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? क्वेश्चन पूछ रहा है कितनी बार संविधान में किया जा चुका है। तो दोस्तों एक ही बार किया है तो आपका डी ऑप्शन सही है, ठीक है, आपका डी ऑप्शन सही है, एक ही बार अब तक संविधान में संशोधन किया हुआ है, ना तो जीरो ना ही तीन ना ही ए दो। तो कब हुआ था मैंने आपको कई बार बता दिया, अब तो फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 जिसके द्वारा तीन वर्ड जोड़े गए थे, पीछे आपको मैं बता चुका हूँ। तो इसके द्वारा सिर्फ संविधान में अब तक एक ही बार संविधान संशोधन हुआ है, उससे पहले भी नहीं हुआ और उसके बाद अब तक कभी नहीं हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो इसमें आपका डी ऑप्शन सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, संविधान में लोकतंत्र के किस रूप को अपनाया गया है? आपके ऑप्शन है लोकतांत्रिक राजतंत्र, लोकतांत्रिक गणतंत्र, संवैधानिक राजतंत्र और वंशानुगत राजतंत्र। तो दोस्तों इसमें आपका सही ऑप्शन है बी, यानी लोकतांत्रिक गणराज्य, ठीक है। इसको कुछ नहीं, यदि आपने प्रस्तावना याद की होगी तो आप प्रस्तावना से इसका सीधा आंसर निकाल सकते हैं कि हमारा देश क्या है, एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। आ गया वर्ड लोकतंत्रात्मक गणराज्य, यहीं से मैंने क्वेश्चन पुटअप कर दिया है। तो देखिए आपका ऑप्शन कौन सा सही है, बी, यानी हम लोकतंत्र तो हैं लेकिन कैसे लोकतंत्र है, हम गणतंत्रात्मक लोकतंत्र हैं या लोकतंत्रात्मक गणराज्य है, यानी लोकतंत्र है लेकिन ऐसा लोकतंत्र जिसका राजा या जिसका जो पहला नागरिक है वो भी क्या होगा, वो भी चुना जाएगा जनता के द्वारा प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष तरीके से, यानी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरीके से उसे भी चुना जाएगा। जैसे कहने के लिए तो ब्रिटेन भी मान लीजिए प्रजातंत्र है, वहाँ भी लोकतंत्र है, लेकिन वहाँ पे क्या है, गणतंत्र नहीं है। क्यों नहीं वहाँ पे? क्योंकि वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे लोकतांत्रिक राजतंत्र है। क्या है वहाँ पे ब्रिटेन में? ये ब्रिटेन में क्या है, लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक राजतंत्र है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे एक राजा है और उसी के वंश के लोग कंटिन्यूअसली वहाँ पे राजा बनते रहेंगे, पहले नागरिक वहाँ का वही रहेगा, उसी वंश का रहेगा, ठीक है। बाकी सरकार का चयन होता रहता है। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं, हमारे यहाँ का जो देश का राजा है, जो पहला नागरिक है, उससे भी एक निर्धारित समय के लिए चुना जाता है, फिर उस समय बाद दोबारा से चुनाव होते हैं, या तो वही या फिर दूसरा चुन के आ जाता है। तो हमारा ये ऑप्शन सही है। हमारा लोकतंत्र किस रूप का है? तो हमारा लोकतंत्र है लोकतांत्रिक गणतंत्र टाइप का। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान निम्न में से किस बारे में बात नहीं करता है? आपके ऑप्शन है स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व की भावना। सही है दोस्तों, ये तो है, है ना, ये तो सही है। फिर इसके बाद क्या है, इसकी बात करता है क्योंकि हमारा संविधान, मैंने आपको भी पढ़ के बताई क्या है प्रस्तावना, विचार, अभिव्यक्ति एवं धर्म की उपासना की स्वतंत्रता, इसकी बात भी करता है। इसके बाद क्या है, अंतर्राष्ट्रीय समाज एवं शांति सुरक्षा, इसकी बात नहीं करता है। फिर सामाजिक एवं आर्थिक राजनीतिक न्याय, न्याय की बात करता है। मैंने आपको कई बताया कि हमारे संविधान में तीन प्रकार के न्याय हमें प्रदान किए गए हैं, जिसमें सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय की बात की गई। तो इसमें आपका ऑप्शन क्या होगा सही, तो इसमें आपका डी ऑप्शन, सी ऑप्शन सही होगा, यानी अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा, इसकी बात ये बात नहीं है, इस अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा यानी इसकी बात नहीं की गई है हमारे संविधान में, ठीक है। ये बात की कहाँ की गई है, तो ये बात की गई है अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा की हमारे डीपीएसपी में। कहाँ पे की गई है, डीपीएसपी में हमारे की गई है दोस्तों, ठीक है। तो इसकी बात हमारे डीपीएसपी में की गई है, यानी डायरेक्टिव प्रिंसिपल यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में बात की गई। तो हमारे संविधान की प्रस्तावना में इन की बात, यानी प्रस्तावना में, सॉरी यहाँ प्रस्तावना लिखना भूल गया, प्रस्तावना में इन चीज़ों की बात की गई लेकिन इसकी बात नहीं की गई है। तो हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को किसके द्वारा स्वीकृत किया गया है? आपको सबको पता होगा तो इसका आंसर सबको मालूम पड़ जाएगा। भारत की जनता द्वारा, भारत सरकार के द्वारा, भारत की संसद के द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सबको पता है कि किसे स्वीकार किया, मैंने अभी आपको बताया। जब अंगीकृत या एकीकृत किया गया तो किसके द्वारा किया गया? संविधान सभा द्वारा। और संविधान सभा किसका प्रतिनिधित्व कर रही थी? पूरे भारत का। और पूरे भारत का मतलब है भारत की जनता। तो इसका आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा? ए, यानी भारत की जनता के द्वारा भारत के संविधान को स्वीकृत किया गया, जिसे कहा गया हमने अंगीकृत, अधिनियमित तथा आत्मार्पित करते हैं, यानी एडॉप्ट, एनेक्ट और गिव टू, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश के लिए कौन सा नाम उल्लिखित है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश के लिए कौन सा नाम उल्लिखित है? अब दो नाम होते हैं क्योंकि हमारी प्रस्तावना हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। पहले इंग्लिश में लिखी गई थी प्रस्तावना, किसने लिखी थी? राजा साहब ने। मैंने आपको बताया था कल की वीडियो में किसने लिखी थी प्रस्तावना, हमारी जो मूल प्रस्तावना किसने लिखा था? राजा साहब ने। इसकी चित्रकारी या फिर जो सुसज्जीकरण है, जो उसके अलंकारी वो किसने की थी? राम मनोहर सिन्हा जी ने, ठीक है, राम मनोहर सिन्हा जी ने की थी। तो अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि और कि इसमें जो देश हिंदी और इंग्लिश, इसके हिंदी रूपांतरण भी हुआ था, तो अब दो में भाषा में हो गए, हिंदी में और इंग्लिश में। तो पूछ रहा है कि हमारे देश की प्रस्तावना में किन दो वर्डों या किन वर्डों का यूज किया गया है, किन शब्दों का यूज किया गया है भारत देश के लिए, हमारे देश के लिए किन वर्डों का यूज किया गया है। आपके ऑप्शन है भारत और हिंदुस्तान, भारत और भारतवर्ष, भारत और इंडिया या इंडिया और हिंदुस्तान। तो दोस्तों तो आपको पता है कि हम भारत के लोग, ठीक है, तो ये तो भारत हो गया, तो ये तो हमें पता हो गया कि अब ये ऑप्शन तो खत्म हो गया। ये हमारा जो डी ऑप्शन है ये तो अब खत्म हो गया क्योंकि डी तो नहीं होगा क्योंकि भारत वर्ड इसमें नहीं है, तो अब सी ऑप्शन इन तीनों में से कोई एक होगा। अब इंग्लिश में बात करें तो we the people of India, क्या इंडिया, तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया दोस्तों? सी। ज़्यादा कंफ्यूजन वाली बात ही नहीं कि मतलब भारत और इंडिया वर्ड को यूज किया गया है हमारे देश के लिए प्रस्तावना में, यानी हमारे देश की जो प्रस्तावना है उसमें हमारे देश के लिए कौन से दो वर्ड यूज किए गए हैं? भारत और इंडिया। तो आपका सी ऑप्शन सही है, यानी हम भारत लोग and we the people of India, तो भारत और इंडिया वर्ड को यूज किया गया है। चलिए दोस्तों, आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, कल हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक और नए टॉपिक के साथ, उसमें और हम आपके लिए कुछ नए नए और क्वेश्चन लेके आएंगे जो आपको किसी भी एग्जाम्स में यूजफुल होंगे और सभी एग्जाम्स के लिए आपको उपयोगी होंगे। और आई होप कि दोस्तों आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, नहीं किया तो प्लीज़ इसे कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, जब तक आवश्यक ना हो घर से बाहर ना निकलें, घर के अंदर रहें, है ना दोस्तों। और साथ में आ, अपना आ, मन लगा के पढ़ाई करें और अच्छे से पढ़ाई करें। बाकी आपको कोई भी डाउट आता है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसमें डाल दें, मैं आपको अगली वीडियो में आपको डाउट जरूर क्लियर करूंगा। धन्यवाद दोस्तों, कल फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Good bye, tata, take care.